देश भर में बसंद पंचमी का त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। के लिए उनकी इन तीन प्रिये चीजों का भोग लगाया जाता है। पौरानी कताओं के अनुसार बसंद पंचमी के दिन ही ब्रहमा के मुझ से मासरस्वती प्रकट हुई थी। इसलिए इस दिन विशेश रूप से इनकी पूजा की जाती है। इस साल बसंद पंचमी का मासरस्वती को प्रसंद करने के लिए आप बेसन के लड़ू का भोग लगा सकते हैं। इसके साथ ही रबडी और केसर की खीर का भोग लगाना शुब माना जाता है। मासरस्वती को इन तीनों चीजों का भोग लगाने से करियर में उनती प्राप्त होती है और मासरस्वती क आशिरवाद बना रहता है जो भी व्यक्ति बसंद पंचमी के दिन बेसन के लड़ू का भूग लगाता है मासरस्वती के साथ ही भगवान विश्णू भी प्रसंद होते हैं इसके साथ ही उसके करियर में सफलता प्राप्त होती है वहीं केसर और चावलमा लक्षमी का प्रतीक माना जाते हैं इसलिए पसंद पंचमी के दिन मासरस्वती को केसर की खीर चड़ाना भी शुब माना जाता है इसके साथ ही रबडी भी मासरस्वती को पसंद पंचमी के दिन चड़ाई जाती है आप सभी लोगों को बसंत पंचमी की बहुत बहुत सुपकाम नाए आप लोगों को ज्यात है कि बसंत पंचमी माता सरस्वती का बहुत ही विशेश त्योहार है और बसंत पंचमी माग मास के सुखल पक्ष की पंचमी को मनाया जाता है इसे बसंत पंचमी के नाम से जाना जाता है बसंत पंचमिर के दिन जो भी लोग मा सरस्वती की पूजा अचना करते हों नहीं विसेश केरियर में विद्या बुद्धी में विसेश फल मिलता है इस दिन माता सरस्वती की पूजा जो लोग बेशन का लड़ू का भोग लगाएंगे केसर के खीर का भोग लगाएंगे और रबडी का भोग लगाएंगे उनके जीवर में हमेशा ही अच्छी बुद्धी उनको प्राप्त होगी माता सरसुती की बुसेस की पापबनी रहेगी और केरियर में बहुत ही अच्छा लाब होगाई भलो सरसुती माता कीज़ए उत्राखनरिशी केस से ईशा बिरोरिया लोकल 18 के लिए